नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। Rating agency Moody's investor service ने आधार कार्ड को लेकर एक रिपोर्ट जारी की, जिसमें उसकी विश्वसनीयता पर सवाल उठाए गए थे। भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय ने सोमवार को इस रिपोर्ट पर पलटवार किया। साथ ही आधार को दुनिया का सबसे सुरक्षित और भरोसेमंद डिजिटल आईडी बताया। मंत्रालय ने बयान जारी करते हुए कहा कि रेटिंग एजेंसी मूडीज ने बिना किसी सबूत के दुनिया के सबसे भरोसेमंद डिजिटल आईडी आधार के खिलाफ व्यापक दावे किए। पिछले दशक में एक अरब से ज्यादा भारतीयों ने आधार पर अपना भरोसा व्यक्त किया है। इसके अलावा भारतीयों ने सौ अरब से ज्यादा बार आधार की मदद से खुद को वेरीफाई किया। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की सालाना आम बैठक सोमवार से गोवा में शुरू हो गई। यह बैठक 27 सितंबर तक चलेगी। बैठक के पहले ही दिन बोर्ड ने स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन को एक बड़ा फरमान सुना दिया है। एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई ने स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन को यह निर्देश दिया है कि वह अपने गेस्ट खिलाड़ियों को दी जाने वाली अतिरिक्त राशि को बंद करने का फैसला ले। बोर्ड ने अपने निर्देश में कहा है कि गेस्ट प्लेयर्स को मिलने वाली अतिरिक्त राशि को बंद किया जाए और साथ ही अपने प्रोफेशनल खिलाड़ियों को अन्य घरेलू क्रिकेटर की तरह ही केवल मैच फीस दी जाए। पटना के राजेंद्र नगर में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा स्थल पर सोमवार की सुबह का नजारा देखने लायक था। भाजपा की मूल पार्टी जनसंघ के संस्थापकों में से एक पंडित दीनदयाल उपाध्याय की आज जयंती थी। नीतीश कुमार अचानक से जयंती समारोह में शामिल होकर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करने पहुंच गए, जिसके बाद नजारा दिलचस्प था। नीतीश कुमार के वहां पहुंचने के लगभग सात मिनट बाद दौड़ते भागते हुए डिप्टी सीएम Tejashwi yadav भी वहां पहुंच गए। नीतीश के साथ साथ Tejashwi yadav ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। एमपी में काबा गानों से स्पेशल मीडिया पर प्रसिद्धि हासिल करने वाली गायिका neha rathore इन दिनों बीजेपी नेताओं के निशाने पर है। बीजेपी नेताओं द्वारा एक फोटो वायरल करते हुए neha rathore पर तंज कसा जा रहा है। हालांकि neha rathore ने भी स्पष्ट कर दिया है कि फोटो में कुछ गलत नहीं है, जो उनके साथ उन्हें संभाले हुए हैं वे उनके पति हैं। इस फोटो को शेयर करते हुए बीजेपी के एक नेता ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि नारी सम्मान करते और कराते कांग्रेस के नेता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार में एक सहित देश भर में कुल नौ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाने के बाद केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने रविवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि निमंत्रण देने के बावजूद नीतीश कुमार नहीं आए थे। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि रेलवे के निमंत्रण के बावजूद राज्य के कई मंत्री नहीं आए। वे देश और राज्य के विकास से ईर्ष्या करते हैं। मुख्यमंत्री निमंत्रण के बावजूद नहीं आए, यह शर्म की बात है बिहार के लिए। खालिस्तानी आतंक और गैंगस्टर्स के नेटवर्क के खात्मे के लिए केंद्रीय एजेंसियां अब भारत एक्शन मोड में है। इसके लिए एंटी टेररिस्ट प्लान बनाने की कवायद की जा रही है। कनाडा से विवाद के बीच एनआईए, आरएडब्ल्यू, एटीएस और आईबी की संयुक्त बैठक बुलाई गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कथित तौर पर एनआईए ने पाँच छह अक्टूबर को नई दिल्ली में आपात बैठक बुलाई है, जिसमें देश भर से आतंकवाद निरोधी दस्ते के प्रमुख शामिल होंगे। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा प्रकाशित जीनोम बायोलॉजी एंड एवोल्यूशन के एक हालिया अध्ययन ने बहुत बड़ा खुलासा किया है। इसके मुताबिक मानव चमगादड़ों से कैंसर का बचाव सीख सकता है, साथ ही लंबी उम्र और मजबूत रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी समझ सकता है। दरअसल ये अध्ययन बताता है कि चमगादड़ में न केवल उड़ने की क्षमता होती है, बल्कि इसके साथ ही उनकी लंबी उम्र, कैंसर की कम दर और मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली होती है। न सिर्फ ये, बल्कि उनके पास वायरल संक्रमण को सहन करने की क्षमता भी बहुत अधिक होती है।
महँगाई पर काबू पाने और गेहूँ की बढ़ती कीमतों को रोकने के लिए सरकार मास्टर प्लान बनाने जा रही है। दरअसल भारत गेहूँ का बड़ा कंज्यूमर और प्रोड्यूसर है। ऐसे में इस बीच देश में गेहूँ की कीमतों में ज़बरदस्त इजाफा देखने को मिला है, जिस कारण बाज़ार में आटे के दाम बढ़ रहे हैं, जिस पर अब सरकार के फ़ूड सेक्रेटरी ने बयान जारी किया है। फ़ूड सेक्रेटरी ने बयान में कहा है कि देश में गेहूँ के स्टॉक में कमी आई है, वहीं कीमतों को रोकने और महंगाई कंट्रोल करने के लिए मास्टर प्लान बना रही है। अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के एक नए सर्वेक्षण के अनुसार 25 वर्ष से कम उम्र के 42 प्रतिशत भारतीय स्नातकों का काम नहीं मिल पा रहा है। सर्वे को लेकर स्टेट बनाई गई स्टेट ऑफ़ वर्किंग इंडिया 2023 नामक रिपोर्ट के अनुसार सभी शैक्षणिक योग्यताओं के लिए भारत में बेरोजगारी दर में कोविड के बाद कमी आई है। हालाँकि स्नातकों के बीच यह पंद्रह प्रतिशत से ऊपर बना हुआ है। रिपोर्ट में कहा गया है कि उच्च शिक्षित समूह के भीतर भी बेरोजगारी की दर में बड़ा अंतर है। पच्चीस साल से कम उम्र के शिक्षित युवाओं के लिए बेरोजगारी दर चालीस प्रतिशत से घटकर पैंतीस साल और उससे अधिक के उम्र के स्नातकों के लिए पाँच प्रतिशत से भी कम हो गई है। एक महीने पहले तक जो टमाटर थोक मंडियों में 200 और फुटकर में 250 के पार पहुंचकर लाल हो रहा था, फ़सल उगाने वाले भी मालामाल हो रहे थे। आज इसको उगाने वाले किसान बेहाल हैं और उनके चेहरे पीले पड़ गए हैं। महाराष्ट्र में टमाटर की कीमतें एक महीने पहले दो सौ रुपए प्रति किलो से गिरकर तीन पाँच रुपए प्रति किलो तक गिर गई है। ऐसे में यहाँ को किसान अपनी उपज को नष्ट करने के लिए मजबूर हो रहे हैं। दरअसल बम्पर पैदावार के बाद टमाटर की कीमतों में भारी गिरावट आ गई है। बिहार शरीफ के पटेल नगर नई सराय में सोमवार को बीजेपी की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में पूर्व केंद्रीय मंत्री सह बीजेपी नेता आरसीपी सिंह शामिल हुए। मीडिया से बात करते हुए आरसीपी सिंह ने सीएम नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला। नीतीश कुमार की एनडीए में वापसी के सवाल पर उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार पर कई बार हमने कहा है कि उनकी विश्वसनीयता खत्म हो चुकी है। किसी को कोई कब पार्टी में लेता है जब वह मज़बूत हो, वो तो कंप्लीट लाइबिलिटी है। मैं तो बोलता हूँ कि वो चलते फिरते एम्बेरसमेंट है। देश की दिग्गज petroleum company Indian Oil Corporation ने सोमवार को हरित हाइड्रोजन से चलने वाली देश की पहली बस का अनावरण किया। खास बात यह है कि यह बस सिर्फ़ पानी का उत्सर्जन करती है। आईओसी नवीकरणीय स्रोतों से बिजली का इस्तेमाल कर पानी के कणों को अलग कर पचहत्तर किलोग्राम हाइड्रोजन का उत्पादन करेगी। यह हाइड्रोजन प्रायोगिक तौर पर राष्ट्रीय राजधानी में चलने वाली दो बसों में इस्तेमाल किया जाएगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला ने क्रिकेट में जातिवाद का आरोप लगाने वाले एक शख्स से खेल में इस तरह की बातें नहीं करने को कहा है। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर एक शख्स ने सचिन तेंदुलकर को ब्राह्मण और शुभमन गिल को जाट का लड़का बताया था। इस पर राजीव शुक्ला ने जवाब देते हुए उस शख्स से कहा कि भगवान के लिए क्रिकेट में जातिवाद मत लाओ। ज्ञानवापी मुक्ति महापरिषद के कार्यकर्ताओं ने सोमवार को बैठक की और सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के हालिया बयान पर आपत्ति ज़ाहिर की। स्वामी प्रसाद की राजनीति को देश के लिए विभाजनकारी बताया। महापरिषद के संयोजक राजा आनंद ज्योति सिंह ने बताया कि स्वामी प्रसाद मौर्य के धूर्त और हिंदू समाज विरोधी बयानों के कारण हम लोग उन्हें बुर्का भेज रहे हैं, जिसे पहनकर वो अपनी वास्तविक पहचान के साथ हिंदू समाज के सामने आए। जिस तरह से भारत की इकोनॉमी मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है, दुनिया के कई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की ओर से सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं। अब ऐसा ही सवाल मूडीज की ओर से खड़ा किया है, जब उसने आधार पर सवाल उठाए। मूडीज की ओर से बयान आने के बाद सरकार ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। सरकार ने बयान जारी करते हुए कहा कि आधार दुनिया में सबसे भरोसेमंद आईडी है। जिस तरह की बात मूडीज की ओर से कही गई है, वो पूरी तरह से बेबुनियाद और बेसलेस है। देश के एक अरब लोग इसका यूज़ कर रहे हैं। साथ ही सौ अरब से ज़्यादा बार इस आईडी के थ्रू वेरीफाई भी किया है।
आर्मीनिया, पोलैंड, जॉर्जिया और ऐसे तमाम देशों में भारत के राजदूत के तौर पर तैनात रहे दीपक वोहरा ने एक न्यूज चैनल पर ट्रूडो को लेकर कई सनसनीखेज दावे किए हैं। उन्होंने कहा कि पिछले दिनों जब ट्रूडो जी बीस के लिए भारत आए थे तो स्निफर डॉग्स ने एयरपोर्ट पर ट्रूडो के प्लेन में कोकेन का पता लगाया था। इसके बाद से ही इस पर चर्चा होने लगी है कि क्या ट्रूडो की स्थिति इतने हाई प्रोफाइल कार्यक्रम के समय वाकई जी बीस के समय ठीक नहीं थी। ट्रूडो जी बीस के बाद आयोजित राष्ट्राध्यक्षों के सम्मान के लिए आयोजित डिनर में भी शामिल नहीं हुए थे। प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में एक निजी स्कूल की अध्यापिका द्वारा एक मुस्लिम छात्र को सहपाठियों से मारने की घटना को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एफआईआर दर्ज करने में हुई देरी, शिक्षा की गुणवत्ता और धर्म के आधार पर भेदभाव किए जाने पर सवाल उठाए। हिंदुस्तान टाइम्स के अनुसार सरकार को शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुपालन में प्रथम दृष्टया विफल रहने के लिए फटकारते हुए कोर्ट ने अध्यापिका के खिलाफ दर्ज मामले की निगरानी के लिए एक आईपीएस अधिकारी को तुरंत नियुक्त करने का निर्देश दिया। रविचंद्रन अश्विन की 20 महीने बाद वनडे टीम में वापसी हुई। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली जा रही तीन मैचों की वनडे सीरीज में अश्विन का प्रदर्शन भी जोरदार रहा है। दूसरे एक दिवसीय मुकाबले में अश्विन ने तीन बड़े विकेट चटकाते हुए वर्ल्ड कप 2023 के लिए अपनी दावेदारी पेश कर दी है। हालांकि इन सबके बावजूद अश्विन भारत की विश्व कप टीम में जगह बनाने में नाकाम रहेंगे, ऐसा हम नहीं बल्कि पूर्व कंगारू कप्तान आरोन फिंच का मानना है। भारत और कनाडा के बीच बीते कुछ दिनों से खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर विवाद चल रहा है। आपको बता दें कि बीते 13 सितंबर को कनाडाई प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा के हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा कि हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के पीछे भारतीय खुफिया एजेंसी का हाथ है। इसी बीच खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर के मर्डर से जुड़ा एक वीडियो सामने आने की बात की जा रही है। वाशिंगटन पोस्ट ने वीडियो का हवाला देते हुए जानकारी दी कि निज्जर की हत्या गुरुद्वारे के पार्किंग के पास हुई थी। इस मर्डर में कम से कम छह लोग शामिल थे, जिनके पास दो गाड़ियां थी। अब रामनगरी अयोध्या से भी जमीन में हो रही हलचल की जानकारी मिल सकेगी। इससे आने वाले भूकंप से राम मंदिर की भी सुरक्षा हो सकेगी। भाभा एटोमोटिक रिसर्च सेंटर ने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय में जियो स्टेशन स्थापित किया है, जिसमें जमीन के भीतर होने वाली गतिविधियों का सिग्नल मिलेगा और भूकंप आने से 24 घंटे पहले ही जानकारी मिलेगी। इससे जान माल की सुरक्षा हो सकेगी। देश में 100 ऐसे स्टेशन बनाए गए हैं, जिसमें एक स्थान रामनगरी अयोध्या को भी मिला है। सेंट्रल वक्फ काउंसिल के पूर्व मेंबर हनीफ अली अब हमारे बीच नहीं रहे। हैदराबाद में कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनका निधन हो गया है। उनके निधन का समाचार मिलते ही जानने वालों में शोक की लहर फैल गई है। लोग उनके निवास स्थान पर अंतिम दर्शन के लिए पहुंचे। तेलंगाना के मुस्लिम समुदाय के लिए हनीफ अली ने कई अच्छे कार्य किए थे, जिसे लोग याद करते हैं। हिंदुत्व वॉच की ताजा रिपोर्ट कहती है कि 2023 के पहले छह महीनों में हेट स्पीच के 255 मामले दर्ज किए गए। हालांकि पिछले साल के इस तरह के कई आंकड़े उपलब्ध नहीं हैं, इसलिए यह नहीं कहा जा सकता है कि पहले ऐसे मामले ज्यादा होते थे या कम, लेकिन रिपोर्ट में जरूर कहा गया है कि चुनावों के करीब इस तरह के मामले बढ़ जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक हेट स्पीच किसी भी तरह का संवाद हो सकता है जिसमें किसी अन्य व्यक्ति का धर्म समूह के खिलाफ नस्ल, राष्ट्रीयता, रंग, मूल, लिंग या अन्य पहचान के आधार पर भेदभावपूर्ण भाषा का प्रयोग किया जाए। सोमवार को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में आयोजित साहित्य महोत्सव कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लिखी गई पुस्तकों पर चर्चा के दौरान केंद्रीय सूचना व प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि 9 साल पहले 10वें पायदान पर मौजूद जिस भारत को डूबती हुई अर्थव्यवस्था कहा जाता था, वह आज दुनिया की पांचवें सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मजबूत भारत को विकसित भारत बनाने के लिए पिछले 9 सालों में सात लाख बीस हजार किलोमीटर ग्रामीण सड़कों का निर्माण किया गया है। दो हजार चौदह तक मात्र 3 लाख किलोमीटर ग्रामीण सड़कें थी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इक्यावन हज़ार युवाओं को सरकारी नौकरी के लिए अपॉइंटमेंट लेटर बांटे हैं। इन युवाओं को सरकारी नौकरी अलग अलग विभाग में दी गई है। नई दिल्ली के रायसीना रोड स्थित नेशनल मीडिया सेंटर में कार्यक्रम को आयोजित किया गया, जिसमें पीएम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए जुड़े थे। मंगलवार को आयोजित हुए रोज़गार मेला के तहत देश के कई क्षेत्रों के युवाओं को इक्यावन हज़ार ज्वाइनिंग लेटर दिए गए। रोज़गार मेला छियालीस स्थानों पर आयोजित किया गया था। केंद्र सरकार की भर्तियों के अलावा राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए भी भर्तियाँ की गई हैं। प्रदेश के नीलगिरी ज़िले के वन क्षेत्रों में 10 बाघों की मौत की खबर है। बताया जा रहा है कि बीते 40 दिनों में यहां 10 बाघों की मौत हो गई है। यहां पिछले 40 दिनों में छह शावकों समेत 10 बाघों की मौत हुई है। वहीं इतनी तादाद में हुई बाघों की मौत से वन विभाग में हड़कंप मच गया है। बाघों की मौत की जाँच की जा रही है। क्राइम ब्रांच आईजी मुरली कुमार ने कहा कि लगातार हुई बाघों की मौत के बाद नेशनल टाइगर कमीशन की टीम ने इलाकों का दौरा किया और मौत के कारण जानने की कोशिश की। भारतीय जीवन बीमा निगम समय समय पर कई तरह की स्कीम लॉन्च करता रहता है, जिसके ज़रिए देश के अलग अलग वर्ग के लोग अपनी ज़रूरत के हिसाब से पॉलिसी खरीद सकते हैं। एक ऐसा ही स्कीम का नाम है एलआईसी धन वृद्धि स्कीम। यह एक सिंगल प्रीमियम प्लान है जो 30 सितंबर 2023 को खत्म हो जाएगी। ऐसे में आपसे पास ये प्लान खरीदने का आखिरी मौका है। अगर आप इस योजना का फ़ायदा उठाना की सोच रहे हैं तो आपके पास केवल चार दिन ही बचे हैं। केंद्र सरकार लोकसभा चुनाव से पहले महँगाई पर नियंत्रण रखने की पूरी कोशिश कर रही है। इसी के तहत नरेंद्र मोदी के कैबिनेट की बैठक में एलपीजी गैस के दाम में दो हज़ार रुपए की कटौती के प्रस्ताव को मंजूर कर दिया गया था। इसके बाद उज्ज्वला योजना के तहत मिलने वाली सब्सिडी चार सौ रुपए हो गई। इससे मिडिल क्लास और गरीब तबके के लोगों को बड़ी राहत मिली। अब सरकार के द्वारा शहरी मध्यम वर्ग के लिए एक नई आवास योजना लेकर आने पर काम किया जा रहा है। इस योजना के तहत लोगों को बैंक से कर्ज लेने पर बड़ी राहत दी जाएगी। उनचालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस साइंस कांग्रेस का आयोजन सात और आठ अक्टूबर को देहरादून में होगा। इसका उद्घाटन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह करेंगे। इस कार्यक्रम में सीएम धामी भी मौजूद रहेंगे। बारह वर्षों के लंबे अंतराल के बाद उत्तराखंड में अखिल भारतीय पुलिस साइंस कांग्रेस का आयोजन हो रहा है, जिसकी थीम पुलिसिंग इन अमृत काल है, जो कि गृह मंत्रालय, भारत सरकार की संस्था पुलिस विकास एवं अनुसंधान ब्यूरो के तत्वावधान में इसे आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी अतिविष्ट सम्मानित अतिथि होंगे। बिहार के नौजवानों के लिए बिहार पुलिस में जवान बनने का मौका नजदीक आ चुका है। सूबे में एक दो नहीं बल्कि इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे नए जवानों की भर्ती की जाने वाली है। इनकी नियुक्ति का काम दिसंबर तक पूरा भी हो जाएगा। लिखित परीक्षा के लिए पहले से ही तारीखों का ऐलान किया जा चुका है। सिपाही भर्ती के लिए केंद्रीय चयन परिषद एक अक्टूबर, सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर को लिखित परीक्षा लेगा। हालांकि फिजिकल एग्जाम यानी शारीरिक परीक्षा के लिए बारिश के खत्म होने का इंतजार है। ऐसा इसलिए कि तब मैदान सूखा रहेगा और फिजिकल परीक्षा में उम्मीदवारों को दिक्कत नहीं होगी। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है भान प्रकाश मौर्य, हिमांशु कुमार, अनवर करीम खान, नुनू गोलू कुमार, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, नौशद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, देश के किस राज्य का भोजन आपका मन पसंदीदा भोजन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।